हाय, मेरा नाम संदीप है और आज हम बात करने वाले हैं Omicron के बारे में। Omicron Coronavirus की न्यू स्ट्रेन है। हम इस वीडियो में जानेंगे कि Omicron को सबसे पहले कहाँ पर रिपोर्ट किया गया, Omicron Coronavirus की दूसरी स्ट्रेन से किस तरह से अलग है, ह्यूमन पॉपुलेशन के लिए ये कितना घातक हो सकता है, इसके सिम्टम्स क्या हैं और हमें इससे बचने के लिए क्या उपाय करने होंगे। Omicron का इन्फेक्शन सबसे पहले साउथ अफ्रीका में रिपोर्ट किया गया। Omicron Coronavirus की दूसरी स्ट्रेन से बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। इसमें लगभग 44 म्यूटेशन देखे गए हैं, जिसमें से 32 म्यूटेशन उसके spike protein में है। इसकी ट्रांसमिशन रेट बहुत हाई है, जिसकी वजह से ये बहुत ही कम समय में मोर देन 20 कंट्री में ट्रांसमिट हो चुका है। ह्यूमन पॉपुलेशन में अभी तक इसके कोई सीवियर केसेस नहीं देखे गए हैं। हालाँकि क्योंकि Omicron में ज़्यादातर म्यूटेशन spike protein में देखे गए हैं, इसी वजह से एक चिंता का विषय बन जाता है। Coronavirus के लिए spike protein बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इस spike protein की वजह से ही वो ह्यूमन सेल में एंट्री कर पाता है। Coronavirus के अगेंस्ट जो वैक्सीन डेवलप की गई हैं, वो वैक्सीन spike protein को टारगेट कर कर ही बनाई गई हैं। जब हमें वैक्सीन दी जाती है तब हमारी बॉडी Coronavirus की spike protein के अगेंस्ट एंटीबॉडी डेवलप करती है और जब हमें Coronavirus का फर्दर इन्फेक्शन होता है तो ये एंटीबॉडीज उसके spike protein से बाइंड कर जाती है, जिसकी वजह से Coronavirus हमारी सेल में एंट्री नहीं कर पाता है और हम Coronavirus के इन्फेक्शन से बच जाते हैं। लेकिन क्योंकि Omicron के अंदर ज़्यादातर जो म्यूटेशन है वो spike protein में देखे जा रहे हैं, तो उससे इस बात का खतरा बढ़ जाता है कि जो एंटीबॉडीज़ हमारी बॉडी ने डेवलप की हैं वो Omicron के spike protein से बाइंड ना हो पाए। हालाँकि जब वैक्सीन को बनाया जाता है तो इस बात का ध्यान रखा जाता है कि अगर फ्यूचर में वायरस में म्यूटेशन होता है तो उस समय भी वैक्सीन प्रॉपर तरीके से काम करती रहे। इसीलिए वैक्सीन को spike protein के डिफरेंट पार्ट्स के अगेंस्ट टारगेट किया जाता है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी spike protein के डिफरेंट टारगेट रीजन के अगेंस्ट एंटीबॉडीज बनाती है। इससे होता क्या है कि यदि spike protein के एक पार्ट में म्यूटेशन हो जाता है तो उसके बावजूद भी जो हमारी बॉडी ने एंटीबॉडी डेवलप की है वो वर्क करती रहेंगी, क्योंकि हमारी बॉडी ने spike protein के मल्टीपल पार्ट्स के लिए एंटीबॉडी डेवलप की है। तो अगर एक रीजन में म्यूटेशन हो भी जाता है तब भी जो अदर एंटीबॉडीज है वो spike protein से बाइंड हो जाएँगी और वायरस को सेल में एंटर नहीं होने देगी। तो अभी तक के लिए वैक्सीन हमारे लिए सेफ है। हालाँकि क्योंकि ज़्यादा म्यूटेशन जो है spike protein में देखे जा रहे हैं तो उसकी कितनी एफिशिएंसी रह जाएगी ये देखना पड़ेगा। Omicron के अगेंस्ट माइल्ड सिम्टम ही देखे जा रहे हैं। ज़्यादातर लोगों को सर में दर्द हो रहा है, थकान हो रही है और उनकी हार्ट बीट तेज हो जाती है। अभी तक जो Omicron का जो इन्फेक्शन है वो यंग पॉपुलेशन में ही देखा जा रहा है और उनमें माइल्ड सिम्टम ही देखे जा रहे हैं। तो देखना ये होगा कि जब Omicron का जो इन्फेक्शन है ओल्ड पॉपुलेशन और चिल्ड्रंस में होगा तब वो कैसा रिस्पॉन्स करेगा। हमें Omicron की इन्फेक्शन से बचने के लिए कुछ सावधानी बरतनी होगी। इस सावधानी वो कुछ अलग तरह की सावधानी नहीं है, जो जैसा हम अभी तक Coronavirus के अगेंस्ट करते आए हैं सेम वैसा ही हमें करना होगा। सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना होगा, मास्क पहनना होगा और अच्छे से सैनिटाइजेशन का भी ध्यान रखना होगा। तो आशा करता हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना। अभी तक के लिए बस इतना ही। अगली बार फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।